वह विकास खान डेडी हाट के अंतरगरत ग्राम पंचुआत लेच्व में परशुपालन विभाग थल की ओर से परशु प्रदर्शनी आयो जित के गए कारिग्रम के मोख्यातिती डेडी हाट विकास खान की ब्लॉक प्रमुक बविता चुफाल रहे उन्होंने परशुपालकों को जानवर पालनी के लिए प्रिनित खिया कहा इससे उनकी आमदनी बढ़ेगी लेजम गाउं के बिशन दत पुनेथा की गाय ने पहला स्थान इसमें प्रदर्शनी में लेजम के साथ कॉली, गोल, चामी, भनार कोट, फितौली, गाउं के पचास से अधिक पशुपालकों को निस प्रदर्शनी में अपने पालतु जानवरों के साथ हिस्सा लिया, पशुपालन विभाग थल के तरफ से पशुप्रदर्शनी आयोजित की गई, जिसमें तमाम गाउं के लोग इसमें अपने पालतु पशुओं को लेकर पहुचे हुए थ और पशुपालन विभाग से जो भी सरकारी योजनाये चल ली है, उनको आगे बलाने के लिए विभाग द्वारा देश दे गई है कि हर गाउं में नियाई पिंचार इस तरफ पर वो कैम्प लगाए हो पशुओं के जो देख रहे हैं और पशुओं को जो भी लाब मिलना ह है विभाग से जोजनाओं का पुनता चेत्रवाश्यों को लाब मिले इस परकार की योजनाये आज हमने लेजम ग्राम सवा में आज इस कारेकरम का आई जन किया था पशुपालन विभाग थल की तरब से पशुप्रदर्शनी आयोजीत की गए जिसमें कई गाओं के लोगों ने हिस्सा लिया अपने अपने पशु जो पालतु पशु है उनको लेकर वो पहुचे हुए थे जिसमें ग्याई को पहला स्थान मिला है मुख्यातिती के रूप में बविता चुफाल शामिल हुई और उन्होंने लोगों को पशुपालने की बात कहीं कहा इससे उनकी आमदनी भी बढ़ेगी कि लोगों को प्रेजित किया है कई गाउं के लोगों ने इस प्रदर्शनी में हिस्सा लिया था अपने अपने पालतु पशु के साथ तमाम गाउं के लोग यहां पहुचे हुए थे प्रदर्शनी में आमदनी बढ़ाने की बात बविता चुफाल ने की है जो कि मख्या अथिती की रूप में नाश्रामिल हुई थी और लोगों को प्रेजित किया जो स्थानी लोग थे गाउं के उनको यह कहा गया है कि वो जादस जादा जानवरों को पाले जुसे उनकी आमदनी भी बढ़े पशुपालन विभाग की तरफ से आयोजित की गए थी पशुप्रधर्शनी जुसमें बविता चुफाल मख्या अथिती के रूप में शामिल हुई और सम्मानित भी किया पहला स्थान पाने वाले वहां के स्थाने नागरी को कई गाहों के ग्रामेडियां पहुचे हुए थे अपने अपने पशुपाल को लेकर इस प्रदर्शनी का हिस्सा वो बने और इस दौरान पहला स्थान पाने वाले नागरी को पुरिस्कृत किया गया और इस दौरान बविता चुफाल ने लोगों को प्रेरित किया कि वो ज ज्यादा से ज्यादा ज्यान्वरों को पालें जिससे उनकी आंदरी भी अच्छी होगे.